हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स के महत्वपूर्ण Subjective क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो हमारे बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो इस साल बोर्ड एग्जाम देंगे उनके लिए बहुत ही खास वीडियो है दोस्तों। इसमें मात्र 50 टॉपिक रहेंगे, जिनमें से आपके बोर्ड एग्जाम में 95% क्वेश्चन इसी से ही रहने वाले हैं दोस्तों। तो आप बस अंत तक जरूर बने रहिएगा और इस सभी प्रश्न को एक कॉपी पे जरूर उतार लीजिएगा दोस्तों। तो चलिए हम लोग बारी बारी से देखते हैं प्रश्न को। और आज का फर्स्ट प्रश्न है कुल कि कूलॉम के नियम की सीमा क्या होता है। तो सबसे पहले जो लिखेंगे, कूलॉम के नियम की सीमा निम्नलिखित होता है। पहला, यह एक प्रायोगिक नियम है। दूसरा, यह सार्वत्रिक नियम नहीं है, यानी कि यह जो नियम है यह सभी जगह लागू नहीं हो सकता है। तो आप कह सकते हैं कि यह जो नियम है सार्वत्रिक नहीं है। और तीसरा है, यह माध्यम के प्रकृति पर निर्भर नहीं करता है, यानी कहने का अर्थ है यानी कि कूलॉम की जो नियम है यह किसी भी प्रकृति पर निर्भर नहीं करता है दोस्तों। और यह किन्हीं दो स्थिर बिंदु आवेशों के बीच लगने वाला एक फोर्स होता है, यानी कि बल होता है। अगर आपके बोर्ड एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है तो आप तीन भी लिखते हैं या दो भी, दो नहीं तीन भी अच्छे से लिख देते हैं तो आपको दो मार्क्स मिल जाएंगे। सभी लघुत्तरीय प्रश्न है दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता से आप क्या समझते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता से आप क्या समझते हैं। सभी प्रश्न महत्वपूर्ण है दोस्तों। ये सभी को इतने आसानी से आपको लिखा गया है ताकि इस वीडियो को एक से दो बार भी अच्छे से देख लेते हैं तो आपको फुल एंड फाइनल याद हो जाएगा बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक। तो इन सभी प्रश्नों को एक कॉपी पर जरूर उतार लीजिएगा और इसे प्रैक्टिस करते रहिएगा, क्योंकि इन्हीं क्वेश्चंस में से ही आपके बोर्ड एग्जाम में सौ हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं दोस्तों। कि एकांक धन परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल को ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं और इसे वेक्टर ई से सूचित करते हैं। आप आसानी से लिख सकते हैं कि एकांक धन परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल को ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं और इसे वेक्टर ई से सूचित करते हैं। वेक्टर ई बराबर हो जाएगा vector F upon Q naught. तो ये समीकरण याद रखें गणितीय रूप, ये ऑब्जेक्टिव के लिए हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे बात करें कि विद्युतीय फ्लक्स क्या है, इसका मात्रक क्या होता है। तो विद्युतीय क्षेत्र में खींची गई बल रेखाओं को ही विद्युतीय फ्लक्स कहते हैं और इसका जो मात्रक होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलम स्क्वायर होता है। और इसका विमीय सूत्र याद रखें, ये ऑब्जेक्टिव के लिए एम एल के पावर क्यू टी के पावर माइनस तीन और ए के पावर माइनस वन, ठीक। तो आप आसानी से इसे लिख सकते हैं परिभाषा के रूप में कि विद्युत क्षेत्र में खींची गई बल रेखाओं को ही विद्युतीय फ्लक्स कहते हैं और इसका मात्रक जो होता है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलम होता है। ये सभी प्रश्न को अच्छे से जरूर तैयारी कर लीजिएगा, 100% यहीं से क्वेश्चन आने वाले हैं दोस्तों।
विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव से आप क्या समझते हैं? तो बिल्कुल ही आसानी से समझेंगे कि जब किसी चालक तार से धारा बहती है तब इलेक्ट्रॉनों के आपसी टक्कर से कुछ ऊर्जा ऊष्मा के रूप में बदल जाती है, जिसे ही विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं, जैसे विद्युत bulb, iron, heater, rod, solar solder. तो आपको आसानी से याद हो गया होगा कि जब किसी चालक तार से धारा बहती है तब इलेक्ट्रॉनों के आपसी टक्कर से कुछ ऊर्जा ऊष्मा के रूप में बदल जाती है, जिसे ही विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं। और इसका महत्वपूर्ण उदाहरण विद्युत बल्ब हो गया, आयरन हीटर या रड सोल्डर, ये याद रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव के लिए हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि लॉरेंज बल क्या है। लॉरेंज बल कहें या चुंबकीय बल, दोनों को सेम ही नाम से जानते हैं। चुंबकीय बल कहें या लॉरेंज बल, दोनों एक ही हैं दोस्तों। तो यहाँ पे आंसर है कि जब क्यू आवेश से आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में भी वेग से गति करता है तो उस पर एक बल कार्य करता है जिसे ही लॉरेंज बल कहते हैं। और लॉरेंज बल बराबर यानी कि वेक्टर ए बराबर Q into vector V cross vector B. तो आप याद रखिएगा ये वाला सूत्र, ये ऑब्जेक्टिव के लिए हो जाएगा दोस्तों। जितने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं वह मात्रक और उसके बीमीय सूत्र से पूछे जाते हैं। तो ये बराबर Q V B sine theta, ये इसका मान हो जाएगा। तो आपको याद हो गया होगा एक ही बार में कि जब क्यू आवेश से आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में भी वेग से गति करता है तो उस क्षेत्र पर एक बल कार्य करता है जिसे ही लॉरेंज बल कहते हैं। बिल्कुल ही आसानी से आप याद कर, कर सकते हैं। अगर आपको लगता हो कि ये महत्वपूर्ण नहीं है तो आप सेशन को यहीं पे आप छोड़कर जा सकते हैं और बोर्ड एग्जाम अगर देकर आ, आते हैं उस समय आप इस सेशन को देखिएगा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट यहीं से क्वेश्चन रहने वाले हैं दोस्तों। यानी कि पूरे गारंटी के साथ कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट यहीं से क्वेश्चन रहने मिलने को, यानी कि सेम टू सेम यहीं से क्वेश्चन मिलने वाले हैं। और लगता हो कि महत्वपूर्ण नहीं है तो आप सेशन को यहीं से छोड़कर जा सकते हैं। अगर आपको लगता हो कि महत्वपूर्ण हो तो आप पूरे पचास टॉपिक को अच्छे से तैयारी कर लीजिए, देखिएगा कि इसी से ही क्वेश्चन आपको मिलेगा हंड्रेड परसेंट दोस्तों। चुंबकीय फ्लक्स क्या है, इसके मात्रक बताएं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि चुंबकीय क्षेत्र क्या है, इसके मात्रक बताएं। तो चुंबकीय क्षेत्र में किसी तल से होकर गुजरने वाली बल रेखाओं को ही, की संख्या को ही चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं और इसे फाई से सूचित करते हैं, याद रखिएगा। और इसका जो मात्रक होता है चुंबकीय फ्लक्स का वह वेबर होता है, या आप कह सकते हैं न्यूटन मीटर प्रति एम्पियर हो जाएगा या टेस्ला मीटर स्क्वायर होता है दोस्तों इसका मात्रक। तीनों मात्रक को याद रखें, तीनों में से एक बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट रहने वाले हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में, ठीक। तो यहाँ पे एक बार और इसे रिकॉल कर लेते हैं अच्छे से कि चुंबकीय क्षेत्र में किसी तल से होकर गुजरने वाली बल रेखाओं की संख्या को ही चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं और इसे फाई से सूचित करते हैं। फाई ई बराबर होता है vector B dot vector A, इसे लिख सकते हैं बी ए कॉस थीटा। ये आप नहीं लिखते हैं तो भी कोई बात नहीं है, अगर आपके प्रश्न में पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में कि चुंबकीय फ्लक्स क्या है, इसका मात्रक क्या है, तो आप चुंबकीय फ्लक्स का परिभाषा देकर इसका मात्रक लिख देते हैं तो आपको फुल अंक मिल जाएंगे दोस्तों। ये आपको समझाने के लिए है कि ये ये चीज़ होता है इसमें, ठीक। तो यहाँ पे प्रश्न है कि लेंस का नियम क्या है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि लेंस का नियम क्या है। तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण की सभी स्थितियों में विद्युतवाहक बल की दिशा इस प्रकार होती है कि यह उन्हीं कारणों का विरोध करती है जिन कारणों से यह उत्पन्न करती है, वह लेंस का नियम कहलाती है। मान लीजिए कि आपका तो जन्म हो गया है, आपकी माता-पिता के द्वारा आपको जन्म दे दिया गया है, ठीक। अब आप उन्हीं को ही विरोध करते हैं, यानी कि उन्हीं को मारते हैं या कुछ कुछ करते हैं या गाली देते हैं, तो ये तो सीधा लेंज के नियम पर आधारित है। यानी कि कहने का अर्थ है आपको किसी तरह से समझ में आ जाना चाहिए दोस्तों, और बोर्ड एग्जाम में इसे आप आसानी से लिख पाएँ, वही हमारा मकसद है सौ परसेंट दोस्तों, कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की सभी स्थितियों में विद्युतवाहक बल की दिशा इस प्रकार होती है कि यह उन्हीं कारणों का विरोध करती है जिन कारणों से यह उत्पन्न होती है, तो वही लेंस का नियम कहलाता है दोस्तों। तो आप आसानी से याद कर सकते हैं दोस्तों कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की सभी स्थितियों में विद्युतवाहक बल की दिशा इस प्रकार होती है कि यह उन्हीं कारणों का विरोध करती है जिन कारणों से यह उत्पन्न होती है। तो आप आसानी से याद कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये याद भी हो गया होगा सौ परसेंट दोस्तों। और यहाँ प्रश्न है कि नमन कोण या नति कोण किसे कहते हैं, दोनों का सेम ही नाम है, नमन कोण कहे या नति कोण। ये बोर्ड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि पृथ्वी के किसी स्थान पर बनने वाला वह कोण जो चुंबकीय यमयोत्तर में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और क्षैतिज के साथ बनता है, तो ऐसे कोण को ही नति कोण या नमन कोण कहते हैं। आपको एक बार में अगर याद नहीं हुआ है तो एक बार और इसे अच्छे से समझाने का प्रयास करते हैं कि पृथ्वी के किसी स्थान पर बनने वाला वह कोण जो चुंबकीय यमयोत्तर में चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और क्षैतिज के साथ बनता हो, तो ऐसे कोण को ही नति कोण या नमन कोण कहते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि विद्युत क्षेत्र रेखाओं के गुण को लिखें। तो सबसे पहले जो लिखेंगे कि विद्युत क्षेत्र रेखाओं के निम्नलिखित गुण होते हैं। पहला, विद्युत क्षेत्र रेखाएं विद्युतीय क्षेत्र में खींची गई एक काल्पनिक रेखाएं होती है, ठीक, पहला तो आपको समझ में आ गया। दूसरा है कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं धनावेश से प्रारंभ होकर ऋणावेश पर समाप्त होती है। कहने का अर्थ है यह पॉजिटिव से प्रारंभ हो तो होती है लेकिन यह निगेटिव पर समाप्त हो जाती है, यही इसका कहने का अर्थ है विद्युत क्षेत्र रेखाओं का। और यहाँ पे प्रश्न है सॉरी आंसर में कि तीसरा है कि विद्युत क्षेत्र रेखाएं चालकों से होकर नहीं गुजर सकती है, यानी कि कहने का अर्थ है कि विद्युत क्षेत्र जो रेखाएं होती है वह जो चालक होती है इसे होकर नहीं गुजर सकती है, ठीक। और विद्युत क्षेत्र रेखाएं अचालकों से होकर गुजर सकती है, यह अचालकों से होकर गुजर सकती है। तो आप आसानी से लिख सकते हैं इसके गुण अगर बोर्ड एग्जाम में पूछता है तो आप तीन भी लिखते हैं गुण को तो आपको दो अंक मिल जाएंगे दोस्तों। चार इसलिए बताया गया है ताकि आप चारों में से तीन यानी कि चार याद कर, कर जाते हैं तो तीन आप आसानी से लिख सकते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देखेंगे कि अनुगमन वेग से आप क्या समझते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि अनुगमन वेग क्या है। तो विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रॉनों के औसत एकदिशीय वेग को ही अनुगमन वेग कहते हैं, जिसे वी डी से सूचित करते हैं। तो आप आसानी से इसे लिख सकते हैं बोर्ड एग्जाम में कि विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रॉनों के औसत एकदिशीय वेग को ही अनुगमन वेग कहते हैं, जिसे हम वी डी से सूचित करते हैं। और वी डी बराबर होता है म्यू इंटू ई। अगर आप परिभाषा नहीं लिखना चाहते हैं तो इसका आप गणितीय मान लिख दीजिए, उसके बाद वी डी क्या है, म्यू ई क्या है, ई क्या है, तो आपको दो अंक मिल जाएगा दोस्तों। तो वी डी अनुगमन वेग है, म्यू ई इलेक्ट्रॉन की गतिशीलता है और ई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। तब आपको आसानी से दो अंक मिल जाएंगे दोस्तों। और यहाँ प्रश्न है कि कार्बन कलर कोड क्या है या कार्बन प्रतिरोध क्या है। आप तो समझते होंगे ये कितने बार हमारे बोर्ड एग्जाम में लगभग पूछे जाते हैं कि कार्बन कलर कोड क्या है। तो इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक प्रतिरोधों में उच्च परिसर वाले विद्युत प्रतिरोधों का उपयोग किया जाता है, जिसे ही कार्बन कलर कोड कहते हैं। जैसे लाल रंग का कलर कोड जो होता है वह दो होता है और हरा रंग का कलर कोड पा-, पाँच होता है, तो याद रखिएगा। पीला रंग का चार होता है, याद रखिएगा। तो इलेक्ट्रॉनिक प्रतिरोधों में उच्च परिसर वाले विद्युत प्रतिरोधों का उपयोग किया जाता है, जिसे ही कार्बन कलर कोड कहते हैं। यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे और यहाँ से सब्जेक्टिव क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न आप देखेंगे स्क्रीन पर कि विद्युत विद्युत चुंबकीय प्रेरण से आप क्या समझते हैं। तो बिल्कुल ही आसानी से समझने का प्रयास करेंगे कि जब कुंडली, जब किसी कुंडली और चुंबक के बीच अपेक्षित गति होती है तो कुंडली में एक विद्युतवाहक बल उत्पन्न हो जाता है, जिससे परिपथ में धारा बहने लगती है और ऐसी धारा को प्रेरित धारा या इस घटना को विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। आपको एक बार में भी याद हो गया होगा कि जब किसी कुंडली और चुंबक के बीच अपेक्षित गति है, गति होती है तो कुंडली में एक विद-, एक विद्युतवाहक बल उत्पन्न हो जाता है, जिससे परिपथ में धारा बहने लगती है, ठीक। और ऐसी धारा को प्रेरित धारा तथा इस घटना को ही विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। आपको एक बार में भी याद हो गया होगा, उम्मीद करते हैं दोस्तों। सेशन अच्छी लग रही हो तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि क्योंकि आपको दोस्त के समान मानते हैं, आप जैसा बोलते हैं वैसा ही चैनल के माध्यम से भी प्रोवाइड किया जाता है। तो आप हमारे साथ हैं तो कोई दिक्कत हमें नहीं हो सकती है दोस्तों।
और यहाँ प्रश्न है कि अन्योन्य प्रेरणा क्या है, तो आपको आसानी से समझाने का प्रयास करेंगे ताकि आपको पूर्णतः समझ में आ जाए कि जब कुंडलियाँ पास पास होती है, मान लीजिए एक कुंडली है, जब कुंडलियाँ पास पास होती है तो पहली कुंडली में धारा परिवर्तन होता है। मान लीजिए इसमें धारा परिवर्तन होता है तो दूसरी कुंडली में विद्युतवाहक बल प्रेरित हो जाता है, यानी इसमें जब धारा परिवर्तन करते हैं तो इसमें विद्युतवाहक बल प्रेरित हो जाता है। तो इस घटना को ही अन्योन्य प्रेरणा कहते हैं। क्या दोस्तों आपको एक बार में भी याद हो गया? तो आप कहेंगे यस सर, याद हो गया। तो यहाँ पे जब कुंडलियाँ पास पास होती है तो पहली कुंडली में जब धारा परिवर्तन करते हैं तो दूसरी कुंडली में विद्युतवाहक बल प्रेरित हो जाता है। तो इस घटना को ही अन्योन्य प्रेरणा कहते हैं। इन सभी प्रश्नों को एक कॉपी पर जरूर उतार लीजिएगा दोस्तों, और इसे आप प्रयास प्रैक्टिस करते रहिएगा, क्योंकि practice is the key of success. आप डेली प्रैक्टिस करते हैं तो आपको दुनिया में कोई नहीं हरा सकता है दोस्तों। और 90 क्रांति कोण क्या है, तो क्रांति कोण क्या होता है इसे भी हम लोग आसानी से देख लेंगे कि 90 डिग्री अपवर्तन कोण के संगत आपतन कोण को ही क्रांति कोण कहते हैं, जिसे आई सी या थीटा सी से सूचित करते हैं। इतना लिख देते हैं तो आपको दो अंक मिलना संभव। लेकिन 90 डिग्री अपवर्तन कोण के संगत आपतन कोण को ही क्रांति कोण कहते हैं, इसे आई सी या डेल्टा सॉरी थीटा सी से सूचित करते हैं। आप आसानी से लिख पाएंगे दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है, ये तो आप देखते ही कितना महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, आपको लगता होगा कि भंवर धारा क्या है, इसके दो उपयोग लिखें। तो जब भंवर धारा वनली पूछेगा तो इसका परिभाषा देंगे कि जब किसी धातु के टुकड़े को किसी परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो उसके संपूर्ण आयतन में एक धारा प्रेरित हो जाती है, जिसे ही भंवर धारा या फोको धारा के नाम से जानते हैं। अगर आपको भंवर धारा लिखा हुआ नहीं मिलता है तो आप फोको धारा अगर मिलता है तो वही भंवर धारा को ही फोको धारा कहते हैं। तो आप आसानी से परिभाषा लिख पाएंगे कि जब किसी धातु के टुकड़े को किसी परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो उसके संपूर्ण आयतन में एक धारा प्रेरित हो जाती है, जिसे हम भंवर धारा या फोको धारा कहते हैं। इसका उपयोग जो है विद्युत ब्रेक में और दूसरा प्रेरणा भट्टियों में किया जाता है। ये ऑब्जेक्टिव के लिए आप याद रखिएगा। ऑब्जेक्टिव में बार बार पूछा जाता है कि प्रेरणा भट्टियों में किसका उपयोग करते हैं, तो भंवर धारा का, तो याद रखिएगा आप। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे आप प्रश्न देख रहे होंगे कि वाटहीन धारा किसे कहते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि वाटहीन धारा किसे कहते हैं। इन सभी प्रश्नों को प्लीज़ करके दोस्तों एक कॉपी पर उतार कर इसे याद कर लीजिए, क्योंकि इन्हीं क्वेश्चंस में से ही आपके बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो प्रतिवर्ती धारा परिपथ में जब प्रेरकत्व अथवा धारिता हो और उनमें प्रतिरोध का मान शून्य हो तब परिपथ में धारा तो बहती है लेकिन ऊर्जा की हानि नहीं होती है। तो इस प्रकार औसत शक्ति पी एवरेज बराबर जीरो यानी कि शून्य प्राप्त होता है। तो वाटहीन धारा इसे ही कहते हैं दोस्तों। आपको एक बार में याद नहीं हुआ है तो फिर से याद कराने का कोशिश करते हैं, आपको याद भी हो जाएगा कि प्रतिवर्ती धारा परिपथ में जब प्रेरकत्व अथवा धारता हो और उनमें प्रतिरोध का मान शून्य दिया गया हो तब परिपथ में धारा तो बहती है लेकिन ऊर्जा की हानि नहीं होती है। इस प्रकार औसत शक्ति शून्य प्राप्त होता है, जिसे ही वाटहीन धारा कहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये समझ में आ गया होगा कि वाटहीन धारा किसे कहते हैं। और आपको सेशन जब अच्छी लग रही हो तो एक लाइक जरूर तो बनता ही है दोस्तों, और अगर आपको सेशन अच्छी नहीं लग रही हो तो डिसलाइक तो ज़रूर बनता है। जो भी है आप हमसे कह सकते हैं। अगर आपको सेशन अच्छी नहीं लग, लग रही हो तो डिसलाइक तो ज़रूर कीजिए, क्योंकि जब आ ही गए हैं तो आपको अच्छा तो ज़रूर ही लगेगा, और अच्छा नहीं तो हम जो बोले हैं वो उस पर आप गौर कीजिएगा दोस्तों। उम्मीद करते हैं आपको सेशन अच्छी लग रही होंगी। और यहाँ प्रश्न है कि प्रकाश तंतु क्या है? तो प्रकाश तंतु यह एक प्रकार की ऐसी युक्ति है जिसकी सहायता से बहुत ही कम तीव्रता हानि पर प्रकाश को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा जाता है दोस्तों। और यह प्रकाश तंतु जो होता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है, यानी कि T I R total internal reflection के सिद्धांत पर यह कार्य करता है। तो एक बार और इसे समझाने का प्रयास करते हैं ताकि आपको हंड्रेड परसेंट याद हो जाए अभी के अभी। तो जब पर प्रकाश तंतु यह एक प्रकार की ऐसी युक्ति है जिसकी सहायता से बहुत ही कम तीव्रता हानि पर प्रकाश को एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजा जाता है, और यह जो घटना है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो चलिए आज का खतरनाक क्वेश्चंस को देख लेते हैं, धाकड़ क्वेश्चन जो बार बार बोर्ड एग्जाम पूछ लिया जाता है कि प्रकाश का प्रकीर्णन क्या है। तो जब किसी स्रोत से आने वाली प्रकाश की किरण किसी माध्यम से होकर गुजरती है तो प्रकाश का कुछ अंश उस माध्यम के कण द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है, ठीक, और शेष अंश इधर उधर बिखर जाते हैं, और इस घटना को ही प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। ये भी हमारे बोर्ड के लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों, ये भी बार बार लगभग पूछ लिए जाते हैं। तो जब किसी स्रोत से आने वाली प्रकाश की किरण किसी माध्यम से होकर गुजरती है तो प्रकाश की कुछ अंश उस माध्यम के कणों द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है, ठीक, और शेष अंश इधर उधर बिखर जाते हैं, और इस ही घटना को ही प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको याद भी हो गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे आप प्रश्न देख रहे होंगे कि समतुल्य लेंस से आप क्या समझते हैं।
तो इसमें क्या होता है कि दो या दो से अधिक लेंस निकायों के बदले एक ऐसा लेंस लिया जाए, जाए जिसके द्वारा उतना ही दूरी पर उतना ही आवर्धित प्रतिबिंब बने जितना कि इस लेंस के निकाय द्वारा प्राप्त किया जाता है। तो ऐसे लेंस को समतुल्य लेंस कहते हैं। यानी कि एक बार मैं इसे समझने का प्रयास करेंगे, मानी कि यानी कहने का अर्थ है इसमें दो लेंस लिया गया है, ठीक, इसमें एक और लेंस लिया जाए जितना ये दोनों के द्वारा जितना प्रतिबिंब आवर्धित बनता है वह अकेले यह इसके द्वारा जो प्राप्त होता है प्रतिबिंब उसी को ही समतुल्य लेंस कहते हैं। तो यहाँ पे आप परिभाषा के साथ समझेंगे कि दो या दो से अधिक लेंस निकायों के बदले एक ऐसा लेंस लिया जाए जिसके द्वारा उतना ही दूरी पर उतना ही आवर्धित प्रतिबिंब बने जितना कि इस लेंस के निकाय द्वारा प्राप्त किया जाता है। तो ऐसे लेंस को ही समतुल्य लेंस कहते हैं। तो दोस्तों आपको ये पूरा हंड्रेड परसेंट याद भी हो गया होगा अभी के अभी दोस्तों। तो एक तो लाइक जरूर बनता है दोस्तों, कर दीजिए, क्योंकि हम तो आप ही से तो कुछ मांग सकते हैं, क्योंकि हम आपको दोस्त के समान मानते हैं, तो आपसे हम मांग भी सकते हैं और दे भी सकते हैं। तो आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा। आपको जिस भी सब्जेक्ट में डाउट होगी तो एक बार ज़रूर डाउट क्लियर कर लीजिएगा, जो भी टॉपिक पर आपको वीडियो बनवानी हो तो एक बार ज़रूर कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा। आपका कमेंट का इंतजार भी रहे, रहेगा पूरे हर्षोल्लास से दोस्तों। तो यहाँ पे प्रश्न आप देखेंगे कि प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव में क्या होता है, जब किसी धातु सतह पर प्रकाश पड़ता है तो धातु सतह से प्रकाश इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होने लगता है, ठीक, इस घटना को ही प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। तो आपको एक बार में भी याद हो गया होगा कि जब किसी धातु सतह पर प्रकाश पड़ता है तो धातु सतह से प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की उत्सर्जन होने लगता है, तो इस घटना को ही प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। तथा इससे जो निकलने वाले इलेक्ट्रॉन होते हैं उसे ही प्रकाश इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो आप आसानी से लिख सकते हैं। आपसे अगर परिभाषा पूछता है तो इतना लिख देते हैं प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या है, तो आपको दो अंक मिल जाएंगे दोस्तों। तो जब किसी धातु सतह पर प्रकाश पड़ता है तो धातु सतह से प्रकाश इलेक्ट्रॉनों की उत्सर्जन होने लगता है, तो उसे ही प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे, ये तो लगभग हर साल ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्रकाश का विवर्तन क्या है। तो जब प्रकाश किसी तीक्ष्ण किनारों से होकर गुजरता है तो आंशिक रूप से मुड़ जाता है, तो इस घटना को ही प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। ये बहुत बार आपको सेशन में करवाया जा चुका है ताकि आपको किसी तरह से याद हो जाए। तो यही क्वेश्चन लगभग आने वाला है इसी सेशन से ही, ठीक। तो जब किसी प्रकाश की किरण तीक्ष्ण किनारों से होकर गुजरता है तो आंशिक रूप से मुड़ जाने की प्रक्रिया को ही प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। और यहाँ पे आप प्रश्न देख रहे होंगे स्क्रीन पर कि रेले का प्रकीर्णन नियम क्या है। या तो दो नंबर में क्वेश्चन पूछेगा या आपसे ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, ठीक।
तो रेले का प्रकीर्णन नियम क्या है? तो रेले के द्वारा बताया गया कि प्रकीर्णित प्रकाश की तीव्रता उसके तरंग दैर्ध्य के चतुर्थ घात के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि आई बराबर वन बाई लेमडा के पावर फोर। तो आप यहाँ से लिख सकते हैं दोस्तों कि रेले के द्वारा बताया गया कि प्रकीर्णित प्रकाश की तीव्रता उसके तरंग दैर्ध्य के चतुर्थ घात के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे आप प्रश्न देख रहे होंगे स्क्रीन पर कि हीरा क्यों चमकता है। तो इससे ऑब्जेक्टिव देखिए कितना ऑब्जेक्टिव बनेगा, एक क्रांति कोण से बनेगा, एक यहाँ पे उसका अपवर्तनांक से बनेगा, तो दो ऑब्जेक्टिव इससे बनेगा। अगर आपसे दो नंबर में पूछेगा तो यहाँ से ऑब्जेक्ट सब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाएगा। तो हीरा क्यों चमकता है इसे भी हम लोग आसानी से देख लेंगे, एक बार में आपको याद हो जाएगा। हम जानते हैं कि हीरा का अपवर्तनांक दो दशमलव चार दो होता है और क्रांति कोण चौबीस दशमलव चार डिग्री होता है। हीरा के फलकों को इस प्रकार काटा जाता है कि इससे इसमें एक बार पर, प्रकाश प्रवेश कर जाए तो उसका बार बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता रहता है। तो इसी घटना को ही हीरा, इसी के कारण हीरा हमें चमकता हुआ प्रतीत होता है। यानी कहने का अर्थ है, चूँकि हम जानते हैं कि हीरा का अपवर्तनांक चार दशमलव दो दशमलव चार दो और क्रांति कोण चौबीस दशमलव चार डिग्री होता है। हीरा हीरा के फलकों को इस प्रकार काटा जाता है कि इसमें एक बार प्रकाश प्रवेश कर जाए तो उसका बार बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता रहे और इस प्रकार हीरा में चमक बनी रहती है। तो आप कह सकते हैं हीरा इसलिए चमकता है। दोस्तों हम लोग कभी भी हीरा को देखते हैं तो वैसे तो हम लोग बाई चांस ही हीरा को देख पाते हैं, वो ना मात्रा में। तो यहाँ पे आप आसानी से लिख सकते हैं परिभाषा को, आपको एक बार में है याद हो गया होगा दोस्तों। और यहाँ पे आप बात करें चौबीस नंबर प्रश्न के बारे में कि दिष्ट धारा क्या है। तो वैसी धारा जो हमेशा एक दिशीय प्रवाहित होती है, अर्थात धारा के प्रवाह की दिशा नहीं बदलती है, दिष्ट धारा कहलाती है। आपको एक बार में भी याद हो गया होगा कि वैसी धारा जो हमेशा एक दिशीय प्रवाह होती है, अर्थात धारा की प्रवाह की दिशा नहीं बदलता है, यानी कि जिस दिशा में यह जाएगी उसी दिशा में यह प्रारंभ होगी। यानी कि न्यूटन के गति का जो प्रथम नियम है, मान लीजिए गति का वह मान लीजिए गति में है तो अगर एक बाइक ब्रेक मारते हैं तो आगे की तरफ झुक जाते हैं, यानी कहने का अर्थ है यानी कि रुकना नहीं चाहिए। तो वही सी धारा जो हमेशा एक दिशीय प्रवाहित होती है, अर्थात धारा की दिशा नहीं बदलती है, उसे ही दिष्ट धारा कहते हैं। तो यहाँ पे प्रश्न है कि स्वप्रेरण से आप क्या समझते हैं, तो इसे भी हम लोग आसानी से याद कर लेंगे कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की वह घटना जिस घटना के अंतर्गत किसी कुंडली में प्रवाहित धारा में परिवर्तन के कारण स्वयं उसी कुंडली में प्रेरित धाराएँ उत्पन्न हो जाती है, तो इस घटना को ही स्वप्रेरण कहते हैं। यानी कि इसे एक बार मैं समझने का प्रयास करेंगे दोस्तों कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण की वह घटना जिस घटना के अंतर्गत किसी कुंडली में प्र-, प्रवाहित धारा में परिवर्तन के कारण स्वयं उसी कुंडली में प्रेरित धाराएँ उत्पन्न हो जाती है, तो इसी घटना को ही स्वप्रेरण कहते हैं दोस्तों।
और यहाँ पे आप देख रहे होंगे छब्बीस नंबर प्रश्न को कि ध्रुव प्रबलता से आप क्या समझते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि ध्रुव प्रबलता क्या है। ठीक, तो ध्रुव प्रबलता वह मान है जो एकांक ध्रुव के लिए वायु में एक मीटर की दूरी पर स्थित समान ध्रुवों की दस के पावर माइनस सात न्यूटन के बल से आकर्षित करता है, तो उसे ही हम ध्रुव प्रबलता कहते हैं। और इसका जो मात्रक होता है एम्पियर मीटर होता है दोस्तों, याद रखिएगा इसका मात्रक। तो ध्रुव प्रबलता वह मान है जो एकांक ध्रुव के लिए वायु में एक मीटर की दूरी पर स्थित समान ध्रुवों की दस के पावर माइनस सात न्यूटन के बल से आकर्षित करता है, तो उसे ही हम ध्रुव प्रबलता कहते हैं। और इसका मात्रक एम्पियर मीटर आप याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस प्रकार से इस सेशन में मात्र 26 प्रश्नों को देखे हैं। अगर आप अगला वीडियो चाहते हैं यानी कि 26 से, से 50 तक, तो एक बार ज़रूर कमेंट कीजिएगा, पार्ट टू में यानी कि कल के डेट में आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ठीक, तो एक बार ज़रूर कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा। अगर ये सेशन आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगी हो इसे शेयर ज़रूर करें, क्योंकि कम समय में ज़्यादा कैसे अंक ला सकते हैं इन्हीं सभी प्रश्नों के माध्यम से। दोस्तों अगर सेशन अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हो तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर इसका पार्ट टू चाहते हैं तो एक बार जरूर कमेंट जरूर करने का प्रयास कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई उम्मीदों के साथ। तो आज के लिए इतना ही, thank you.